भागलपुर में दूसरे चरण में 26 अप्रैल को होगी वोटिंग। आज चुनाव प्रचार के आखिरी दिन BJP अध्यक्ष JP Nadda ने की जनसभा। एनडीए प्रत्याशी अजय मंडल के समर्थन में मांगा Vote. इंडिया गठबंधन प्रत्याशी जोबा मांझी के नामांकन में पहुंचे सीएम चंपई सोरेन। चंपई सोरेन ने ठोका दावा, कहा लोकसभा चुनाव में हम झारखंड की सभी 14 सीटें जीतेंगे, पहले चरण के चुनाव में हमारी जीत पक्की। पूर्व सीएम हेमंत सोरेन की पत्नी Kalpana Soren ने BJP पर कसा तंज, कहा हम उस BJP को उखाड़ फेंकना चाहते हैं जो आदिवासियों का हक और अधिकार छीनना चाहती है। BJP प्रत्याशी प्रदीप कुमार सिंह के पक्ष में रोड शो करने अररिया पहुंचे सांसद मनोज तिवारी। मनोज तिवारी ने किया दावा, कहा आज लोग केंद्र सरकार की योजनाओं का उठा रहे हैं लाभ, इस बार BJP करेगी 400 पार। चुनाव प्रचार के आखिरी दिन आज एक्ट्रेस नेहा शर्मा ने तेज धूप में किया रोड शो। जगदीशपुर में नेहा शर्मा ने अपने पिता और कांग्रेस प्रत्याशी अजीत शर्मा के समर्थन में मांगा Vote. नेहा शर्मा को देखने के लिए उमड़ी भीड़। चुनाव प्रचार का आखिरी दिन JP Nadda की जनसभा। सांसद मनोज तिवारी का दावा, BJP करेगी 400 पार। सीएम चंपई सोरेन ने 14 सीटों पर ठोका जीत का दावा। BJP को उखाड़ फेंकने की तैयारी में Kalpana Soren. चिलचिलाती धूप में जीप पर चढ़ी actress Neha Sharma. Road show के दौरान तेजस्वी को झेलना पड़ा विरोध। लोकसभा चुनाव 2024 के दूसरे चरण के चुनाव को लेकर प्रचार में जुटे CM Nitish Kumar ने आज निश्चय रथ पर सवार होकर भागलपुर में रोड शो किया। रोड शो के जरिए नीतीश कुमार ने जेडीयू कैंडिडेट अजय मंडल के लिए Vote की अपील की। वहीं मौके पर रोड शो के दौरान कार्यकर्ताओं की उमड़ी भीड़ ने नीतीश कुमार का जोरदार स्वागत किया। इंडिया गठबंधन प्रत्याशी जोबा मांझी के नामांकन में पहुंचे सीएम चंपई सोरेन ने दावा ठोका। उन्होंने कहा कि इस लोकसभा चुनाव में हम झारखंड की सभी 14 सीटें जीतेंगे। इस चिलचिलाती धूप में जिस तरह से जनसैलाब उमड़ा है, उससे ये साफ हो चुका है कि पहले चरण के चुनाव में हमारी जीत पक्की है। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने BJP पर निशाना साधते हुए कहा कि विधानसभा चुनाव में कोल्हान में हमने BJP का खाता नहीं खुलने दिया था। हमने झारखंड के विकास के लिए बहुत काम किया, लेकिन BJP आदिवासी के हितों के बारे में कभी नहीं सोचती। नामांकन में शिरकत करने पहुंची पूर्व सीएम हेमंत सोरेन की पत्नी Kalpana Soren ने मंच पर कहा कि ये सिंहभूम की धरती है, यहाँ के लोग शेर हैं, किसी के सामने झुकते नहीं हैं। साथ ही उन्होंने BJP पर तंज कसते हुए कहा, हमारी शक्ति ना तो अंग्रेजों के सामने झुकी और ना ही तानाशाही सरकार के सामने। हम उस BJP को उखाड़ फेंकना चाहते हैं जो आदिवासियों का हक और अधिकार छीनना चाहती है।
सिंहभूम सीट से इंडिया गठबंधन प्रत्याशी जोभा मांझी ने नामांकन किया। नामांकन के बाद खुनख्ती मैदान में चुनावी जनसभा का आयोजन किया गया। इस मौके पर सीएम चंपई सोरेन, पूर्व सीएम हेमंत सोरेन की पत्नी Kalpana Soren समेत जेएमएम के महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य आदि मंच पर मौजूद रहे। भागलपुर में दूसरे चरण में 26 अप्रैल को वोटिंग होनी है। इसी बीच आज चुनाव प्रचार के आखिरी दिन BJP अध्यक्ष JP Nadda ने भागलपुर में एनडीए प्रत्याशी अजय मंडल के समर्थन में वोट की अपील की और मोदी सरकार की 10 साल की उपलब्धियां भी गिनाई। भागलपुर में चुनावी रैली को संबोधित करते हुए JP Nadda ने इंडिया अलायंस को परिवारवादी और भ्रष्टाचारी दलों का गठबंधन करार दिया। साथ ही कहा कि इंडिया अलायंस में जितने भी दल के नेता हैं वो सभी परिवारवाद और करप्शन में डूबे हुए हैं, जिनमें से आधे जेल के अंदर और आधे बेल पर बाहर हैं। गोवा के राज्यपाल पीएस श्रीधरन पिल्लई अपनी पत्नी के साथ एक दिवसीय दौरे पर नालंदा पहुंचे, जहां उन्हें अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन स्थल राजगीर के परिसदन में जिला प्रशासन द्वारा गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। इसके बाद सुरक्षा व्यवस्था के बीच प्राचीन नालंदा विश्वविद्यालय के भग्नावशेष परिसर पहुंचे और बारीकी से सभी मोनेस्ट्री का घूम घूम कर अवलोकन भी किया। वहीं स्थानीय गाइड कमला सिंह ने उन्हें इससे जुड़े इतिहास की जानकारी दी। नालंदा में खंडहर अवलोकन के बाद राज्यपाल ने कहा कि ये काफी ही अद्भुत और हमारे देश की एक सांस्कृतिक विरासत है। हम अपने राष्ट्र की इस प्रकार की संपत्तियों को हमेशा महत्व देंगे। भगवान ने हमें संपत्ति दी है जो हमेशा के लिए है, किसी राजनीतिक उद्देश्य के लिए नहीं है। श्री पिल्लई ने बताया कि जिस समय विश्वविद्यालय जीवंत था, हम शिक्षा और ज्ञान के क्षेत्र में शीर्ष पर थे। पुर्तगाली, ब्रिटिश, फ्रांसीसी, फारसी लोगों ने पूरे भारत पर आक्रमण कर इस विश्वविद्यालय को निशाना बनाया था। आज अपनी संस्कृति के बदौलत ही हमने जी ट्वेंटी में दर्जा प्राप्त किया है। पूर्णिया में बीती रात नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव को रोड शो के दौरान विरोध का सामना करना पड़ा। इस दौरान पप्पू यादव जिंदाबाद के नारे लगाते हुए कुछ लोग तेजस्वी के काफिले के आगे आ गए। हालांकि तेजस्वी की गाड़ी तक पहुंचने से पहले ही तेजस्वी के कार्यकर्ताओं ने उन्हें रोक लिया। इसके बाद दोनों कार्यकर्ता आपस में भिड़ गए। एआईएमआईएम चीफ Owaisi ने किशनगंज में जनता के बीच एक बयान दिया। Owaisi ने कहा कि 26 अप्रैल को आपको एक तारीख बनाना है, उस दिन जुम्मा है और उस दिन शैतानी ताकत को कामयाबी नहीं मिलेगी, ना ही शैतान को कामयाबी मिलेगी। उस दिन किसकी? आपकी कामयाबी होगी। इसलिए नमाज पढ़ने के पहले और बाद में दोनों समय वोट डालिए।
भागलपुर लोकसभा क्षेत्र में चुनाव प्रचार के आखिरी दिन आज एक्ट्रेस नेहा शर्मा तेज धूप में जगदीशपुर पहुंची, जहां उन्होंने तेज धूप में अपने पिता और कांग्रेस प्रत्याशी अजीत शर्मा के समर्थन में रोड शो कर वोट मांगा। मौके पर सुरक्षा के कड़े प्रबंध रहे। वहीं नेहा शर्मा को देखने के लिए भारी भीड़ उमड़ती नजर आई। पूर्णिया सीट से आरजेडी प्रत्याशी बीमा भारती ने सीएम नीतीश के मंत्री बनाइए वाले बयान पर कड़ा रिएक्शन दिया है। बीमा भारती ने सीएम नीतीश पर राजनीतिक तौर पर इस्तेमाल करने का आरोप लगाया और कहा कि नीतीश जी ऐसा कोई सगा नहीं जिसे आपने ठगा नहीं। मधेपुरा लोकसभा के जेडीयू प्रत्याशी दिनेश चंद्र यादव ने एनडीए गठबंधन के सभी दलों के दर्जनों कार्यकर्ताओं के साथ मुरलीगंज प्रखंड अंतर्गत जोरगामा, हरिपुर, कला, दिग्गी समेत कई गांव और वार्डों में जनसंपर्क अभियान चलाया। इस बीच उन्होंने बिहार और केंद्र सरकार की उपलब्धियों को जनता के बीच रखा और लोगों से उनकी समस्या जानी, साथ ही निदान का भरोसा भी दिया। वहीं मौके पर दिनेश चंद्र यादव ने जनता से विकास के नाम पर वोट मांगा। चुनावी मैदान में जेएमएम विधायक चमरा लिंडा ने निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में नामांकन दाखिल किया, जिससे कांग्रेस प्रत्याशी सुखदेव भगत को बड़ा झटका लगा। तो वहीं BJP प्रत्याशी समीर उरांव को अब आमने सामने नहीं बल्कि त्रिकोणीय मुकाबले के साथ ही अन्य प्रत्याशियों से वोट बैंक में सेंधमारी से भी सामना करना होगा। कांग्रेस प्रत्याशी सुखदेव भगत से जब मीडिया ने पूछा था कि जेएमएम विधायक चमरा लिंडा भी चुनावी मैदान में होंगे, तो उन्होंने जवाब देते हुए कहा था कि लोकतंत्र में सभी को अपनी स्वतंत्र विचार के लिए छूट दी गई है। जेएमएम विधायक चमरा लिंडा हमारे लिए मित्र जैसे हैं और यही कहूंगा कि कांग्रेस को जिताने के लिए आगे आएं और कोई भी ऐसा निर्णय ना लें कि लोकसभा चुनाव में BJP को फायदा पहुंचे। लेकिन अब चमरा लिंडा चुनावी मैदान में है और कांग्रेस प्रत्याशी सुखदेव भगत के लिए ये कहावत सटीक लगती है कि दोस्त दोस्त ना रहा। अररिया के BJP प्रत्याशी प्रदीप कुमार सिंह के पक्ष में रोड शो करने पहुंचे दिल्ली के सांसद मनोज तिवारी। मनोज तिवारी का हेलीकॉप्टर 11:35 पर सिकटी विधानसभा क्षेत्र के बरदाहा हाई स्कूल के मैदान में उतरा। इस दौरान उनके रोड शो में हजारों की संख्या में सड़क किनारे लोग मौजूद रहे। उसके बाद उनका काफिला बरदाहा बाजार पहुंचा, जहां से वो वापस हेलीपैड पर पहुंचे। रोड शो के दौरान सांसद मनोज तिवारी ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि आज मोदी जी के कार्यों से पूरा देश लाभान्वित हो रहा है और आज लोग केंद्र सरकार की योजनाओं का लाभ उठा रहे हैं, इसलिए हमें उम्मीद है कि इस बार जनता हमें भारी मतों से विजय बनाएगी और 400 सीट पार करने की उम्मीद है।
सांसद मनोज तिवारी ने विपक्ष पर निशाना साधते हुए कहा कि टुकड़े टुकड़े गैंग के लोगों को अपना उम्मीदवार बना रहे हैं, इसका जवाब भी जनता देगी। वहीं बांग्लादेशी घुसपैठियों को लेकर उन्होंने कहा कि आज बांग्लादेशी घुसपैठ एक समस्या है, एक साजिश के तहत विपक्ष उसका फायदा उठाना चाहता है। जहां हमारी सरकार नहीं है वैसे राज्य घुसपैठ का फायदा उठा रहे हैं, जिसे मोदी सरकार कभी बर्दाश्त नहीं करेगी। BJP प्रत्याशी समीर उरांव ने आज बुधवार 24 अप्रैल को नामांकन दाखिल किया। इस मौके पर गुमला पहुंचे गुजरात के सीएम भूपेंद्र भाई पटेल का हवाई अड्डा पर अभिनंदन किया गया। वहीं मौके पर BJP नेताओं ने भूपेंद्र भाई पटेल को फूल माला पहनाकर बुके भेंट किया। औरंगाबाद जिले के काराकाट विधानसभा के नवीनगर करीब 9 बजे रात में पहुंचे भोजपुरी स्टार पवन सिंह, जहां हजारों की संख्या में उपस्थित समर्थकों ने पुष्पमाला पहनाकर पवन भैया जिंदाबाद के नारे से उनका स्वागत किया। इस दौरान बारिश के साथ जमकर ओलावृष्टि हुई, लेकिन समर्थक टस से मस नहीं हुए। पवन सिंह ने जनता के बीच अपने संबोधन में कहा कि हम काराकाट में नेता बनकर नहीं, बेटा बनकर आए हैं और हमें गार्जियन, भाइयों, माताओं और बहनों के आशीर्वाद की जरूरत है। वहीं मौके पर उपस्थित लोगों ने बताया कि पवन सिंह की एंट्री एनडीए गठबंधन के लिए घातक सिद्ध हो सकती है, क्योंकि बिहार में जाति की छाती पर राजनीति होती है और पवन सिंह के एंट्री के बाद राजपूत वर्ग के लोग पवन के मुरीद होते दिख रहे हैं, जो एनडीए गठबंधन के लिए खतरे का संकेत है। लोकसभा चुनाव में मतदाताओं को जागरूक करने के लिए लोक गायिका मैथिली ठाकुर अपने पिता के साथ सैंडिस कंपाउंड पहुंची, जहां मैथिली ने लोगों से ज्यादा से ज्यादा संख्या में मतदान केंद्र जाकर अपने Vote डालने की अपील की। साथ ही कहा कि मैं भी इस बार पहली बार मतदान करूंगी। वहीं इसके बाद मैथिली ने मतदान गीत के साथ कार्यक्रम की शुरुआत की। गुमला जिले में स्वीप गतिविधि के तहत मतदाताओं को जागरूक करने के उद्देश्य से भारत स्काउट और गाइड के माध्यम से जागरूकता रैली का आयोजन हुआ। इस दौरान जिला निर्वाचन पदाधिकारी और उपायुक्त श्री कर्ण सत्यार्थी सहित कई कार्यकर्ताओं ने रैली को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। मुफस्सिल थाना क्षेत्र अंतर्गत चांदपुर में बीती रात चोरों ने बंद घर में चोरी की बड़ी वारदात को अंजाम दिया है। ताला तोड़कर अलमारी से लगभग 15 से 16 बोरी सोना और बासठ हजार रुपए नकदी लेकर चोर फरार हो गए। बताया जा रहा है कि पीड़ित परिवार किसी कार्यक्रम में रिश्तेदार के घर जानकी नगर गया हुआ था। घटना की सूचना पाकर पहुंची पुलिस मामले की जांच में जुटी है। वहीं कुछ दूरी पर लगे सीसीटीवी कैमरे को भी खंगाला जा रहा है।